नमस्कार। भारत में एक समान विकलांग पेंशन को लेकर पूरे भारत के विकलांगजन इकट्ठा होंगे दिल्ली। ऋषिकेश राजली। रतिया। विकलांग अधिकार मंच हरियाणा जिला फतेहाबाद के जनरल बॉडी की बैठक का आयोजन जिला अध्यक्ष सुरेंद्र कुमार गोयल की अध्यक्षता में सती मंदिर रतिया में किया गया, जिसमें विकलांग अधिकार मंच हरियाणा के राज्य महासचिव ऋषिकेश राजली विशेष तौर पर शामिल हुए। बैठक को संबोधित करते हुए मंच के राज्य महासचिव ऋषिकेश राजली ने कहा कि पूरे भारत में विकलांग पेंशन एक समान नहीं है। भारत के अलग अलग राज्यों में विकलांग पेंशन का पैमाना अलग अलग है। भारत के किसी राज्य में विकलांग की पेंशन एक हजार है, किसी राज्य में पंद्रह सौ है तो कहीं अढ़ाई हजार रुपये है और हरियाणा में विकलांग पेंशन सत्ताईस सौ पचास रुपये प्रति माह है। इसी तरह विकलांग को निःशुल्क बस पास सुविधा भी भारत के किसी राज्य में 40 प्रतिशत है तो किसी राज्य में 100 प्रतिशत पर निःशुल्क बस सेवा उपलब्ध करवाई जाती है। केरला, दिल्ली व तेलंगाना राज्यों को छोड़कर भारत के किसी भी राज्य में विकलांग एक्ट लागू नहीं है। उन्होंने कहा कि पूरे भारत में लागू करवान पूरे भारत में विकलांगों को एक समान पेंशन पाँच हजार रुपये लागू करवाने, मनरेगा के विकलांगों को काम दिलवाने, यूडीआईडी कार्ड को रेल विभाग व अन्य विभागों से मान्य करवाने और विकलांग एक्ट 2016 भारत के सभी राज्यों में लागू करवाने आदि मांगों को लेकर एनपीआरडी के आह्वान पर 10 जुलाई को दिल्ली में जंतर मंतर पर विकलांग का राष्ट्रीय प्रदर्शन होने जा रहा है, जिसमें पूरे भारत के विभिन्न राज्यों से सैकड़ों की संख्या में विकलांग अपनी मांगों को लेकर जंतर मंतर दिल्ली में इकट्ठा लेकर प्रदर्शन कर दी। जिला पत्र के मेडिकल जिला पत्र के फतेहाबाद की से भी काफी संख्या में दिल्ली जाने को लेकर बैठक में सहमति हुई। बैठक को जिलाध्यक्ष सुरेंद्र कुमार गोयल ने संबोधित करते हुए कहा कि स्थायी तौर पर 100 प्रतिशत विकलांग के बने मेडिकल प्रमाण पत्र को मेडिकल बोर्ड फतेहाबाद द्वारा 100 प्रतिशत स्थायी विकलांग का ऑनलाइन मेडिकल प्रमाण पत्र बनाते समय उसकी प्रतिशत कम कर दी जाती है, जो कि 100 प्रतिशत विकलांगों के साथ अन्याय हो रहा है। 100 प्रतिशत स्थायी विकलांग के प्रतिशतता कम कराने का मतलब है कि उसके पास बस सुविधा व अन्य मिलने वाली सुविधा से वंचित करना है। और काफ़ी तरफ हरियाणा रोडवेज के परिचारों का भी 100 प्रतिशत बस पास धारक विकलांगों के प्रति व्यवहार ठीक नहीं है और 100 प्रतिशत बस धारक बस पास धारक विकलांगों को परिचालकों द्वारा अपनी मन मर्जी करते हुए जबरदस्ती टिकट काटी जा रही है, जिसके विकलांगों की तरफ से मंच को निरंतर शिकायतें भी मिल रही है। उन्होंने कहा कि सरकार का प्रशासन पर परिचालकों का इस मामले के बारे में समझाया जाए और विकलांगों को पेंशन न करने के हिदायत दो दी जाए, नहीं तो आगामी समय में विकलांगों को बोर्ड स्तर पर विरोध प्रदर्शन करने के मजबूर होना पड़ेगा, जिसकी सारी जिम्मेदारी सरकार व प्रशासन की होगी। इस अवसर पर जिला सचिव सुरेंद्र जांडली, जिला महासचिव सह सचिव व रतिया ब्लॉक अध्यक्ष कर्मजीत सिंह पदम, जिला उपाध्यक्ष भूना ब्लॉक व अध्यक्ष ईश्वर भूना, बिंकर सिंह, अनिल कुमार, मोहम्मद राम, राजेश कुमार, सुरेंद्र कुमार, बिंद्रासनी, बाज सिंह, भोला सिंह, मोहित कुमार गर्ग, पम्मा राम के अलावा अन्य विकलांग सदस्य बैठक में उपस्थित।